नमस्कार, HIND TV में आपका स्वागत है। पॉलिटिकल वेंडेटा एक ऐसा शब्द है जिसे भ्रष्टाचार के लिए ढाल की तरह उपयोग किया जाता रहा है। हमेशा जब भी किसी नेता के भ्रष्टाचार के मामले उजागर होते हैं तो उसमें राजनीतिक बदले की भावना जैसे शब्दों का उपयोग किया जाता है और ऐसा ही किया जा रहा है महाराष्ट्र के अंदर। महाराष्ट्र में एनसीपी और शिवसेना के नेता भ्रष्टाचार की दलदल में फंसते जा रहे हैं और वहां पर उद्धव ठाकरे और उसके साथ-साथ एनसीपी प्रमुख शरद पवार दोनों ही बार-बार ये सवाल केंद्र सरकार के ऊपर उठा रहे हैं कि ये जो सारी कार्रवाई भ्रष्टाचार के खिलाफ की जा रही है महाराष्ट्र में, वो राजनीतिक बदले की भावना से ग्रसित है। अब राजनीतिक बदले की भावना से ग्रसित होकर अगर कोई कार्रवाई की जाती है तो वो कुछ दिन तक टिकाऊ हो सकता है, लेकिन कोर्ट किसी राजनीतिक एजेंडे को आधार बनाकर न तो सजा सुनाती है और न ही कस्टडी की मांग को स्वीकार करती है। अगर एनसीपी के नेता जेल के अंदर महीनों से हैं तो इसका मतलब कोर्ट के पास ऐसे सबूत दिए गए हैं जिसके आधार पर उन्हें जेल में रखा गया है। कोर्ट किसी राजनीतिक एजेंडे से नहीं चलती, बल्कि उसके पास सबूत होने चाहिए। अगर इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट यानी प्रवर्तन निदेशालय या इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का उपयोग किसी भी नेता के खिलाफ भ्रष्टाचार के मामले में फंसाने के लिए किया जा रहा है तो उसके खिलाफ कुछ सबूत होने चाहिए। अगर ऐसा नहीं होता तो राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, सोनिया गांधी जैसे नेता जिनके परिवार ने इस देश पर लगभग 40 साल से ज़्यादा शासन किया है, उन लोगों के खिलाफ इन मामलों में इन एजेंसियों का उपयोग किया जाता। लेकिन इनके खिलाफ तो लगातार ऐसे मामले नहीं आते और न ही भ्रष्टाचार के खिलाफ मामले गढ़े जा रहे हैं। जबकि जो राजनीतिक दल इस भ्रष्टाचार के दलदल में फंसे हैं, वही ज़्यादा चिल्ला चिल्ला कर कह रहे हैं कि राजनीतिक बदले की भावना से इन सरकारी एजेंसियों, केंद्रीय एजेंसियों का इस्तेमाल उनके खिलाफ किया जा रहा है। महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा ये मामला चल रहा है। अभी हर कुछ दिन के बाद महाराष्ट्र में एक भ्रष्टाचार का मामला उजागर होता है और उसके बाद राजनीतिक बदले की भावना से ग्रसित होने की बात उठाई जाती है। अब एनसीपी के बाद उद्धव ठाकरे के घर तक ईडी पहुंचने वाली है, इनकम टैक्स पहुंचने वाला है और ऐसे में उद्धव ठाकरे के साथ एनसीपी प्रमुख शरद पवार भी खड़े नजर आएंगे, क्योंकि पिछली बार जब एनसीपी के नेता भ्रष्टाचार के मामले में फंसे थे तो उद्धव ठाकरे ने भी उनका साथ दिया था। अब महाराष्ट्र की राजनीति में अगर देखें तो तीन पार्टियों की सरकार है, जिसमें से एनसीपी, शिवसेना और कांग्रेस शामिल है। लेकिन इन तीनों पार्टियों में से सबसे ज्यादा मामला एनसीपी और शिवसेना के नेताओं के ऊपर चल रहा है। शिवसेना के अब जो उद्धव ठाकरे के परिवार में भी भ्रष्टाचार के आरोप घुसने लगे हैं। पिछले दिनों उद्धव ठाकरे के बेटे Adiyta Thackeray के एक नजदीकी व्यक्ति को भ्रष्टाचार के मामले में पाया गया था, जो उद्धव ठाकरे की पार्टी के मेंबर भी थे और साथ में आदित्य ठाकरे के बहुत करीबी बताए जा रहे हैं। उसके बाद अब उद्धव ठाकरे की पत्नी रश्मि ठाकरे के भाई के ऊपर भी भ्रष्टाचार का मामला आया है। इसके कारण अब उद्धव ठाकरे को लगने लगा कि ईडी और आईटी दोनों अब उनके दरवाजे पर भी पहुंच गई है और इसलिए एनसीपी और शिवसेना के बीच एक कोलूजन हो गया है दोनों में भ्रष्टाचार को लेके। यानी ऐसी साठगांठ है कि किसी भी पार्टी के खिलाफ कोई कार्रवाई होगी, उनके नेताओं के खिलाफ भ्रष्टाचार की कार्रवाई होगी तो उस पर राजनीतिक बदले की भावना से ग्रसित होने का आरोप लगाया जाएगा। ऐसे पूरी तरह से राजनीतिक मुद्दा बनाने की कोशिश की जाएगी। नवाब मलिक के मामले में भी यही हुआ, अनिल देशमुख के मामले में भी यही हुआ, अनिल परब के मामले में भी यही हुआ और अब जबकि उद्धव ठाकरे के साले को इस मामले में घसीटा जा रहा है तो भी यही हो रहा है। जबकि ये मामला लगभग अगर देखा जाए तो जो ईडी ने सबूत पेश किए हैं वो आईने की तरह साफ है। उद्धव ठाकरे के साला के ऊपर जो भ्रष्टाचार का आरोप लगा है और ईडी ने जो कार्रवाई की है उसमें कोई भी ऐसे सबूत नहीं दिखाई पड़ रहे हैं जो मनगढ़ंत तरीके से लगाए गए हैं, क्योंकि ये मामला पिछले करीब करीब पांच सालों से चल रहा है। डीमोनेटाइजेशन के समय ही एक कंपनी के ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का मामला दर्ज हुआ था। वो कंपनी महाराष्ट्र की Pushpak Group थी। Pushpak bullion के ऊपर चौरासी crore रुपए के मनी लॉन्ड्रिंग का मामला दर्ज हुआ, जिसमें उसके साथ-साथ 250 किलो के करीब सोना भी जब्त किया गया था। अब चौरासी crore के मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में Pushpak bullion को की जांच इसलिए हो रही थी क्योंकि उस समय जब डीमोनेटाइजेशन हुआ था तो उस समय इसने पुराने नोट को भी बदला था और कई कंपनियों को ये पैसे दिए थे। और मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ जो जांच चल रही थी उसमें समय लगता है, वो धीरे धीरे उसके अकाउंट्स की जांच की गई और जब लीगल और इलीगल तरीके से वो पैसा कहां-कहां देता था वो जब देखा गया तो उसके बाद एक कंपनी का नाम आया जिसको इसने लगभग साढ़े छह crore रुपए दिए थे और वो कंपनी थी साईं बाबा गृह निर्मिति प्राइवेट लिमिटेड। साईं बाबा गृह निर्मिति प्राइवेट लिमिटेड रियल एस्टेट की कंपनी है जो फ्लैट्स खरीदती है, मुंबई में इसका कारोबार है। अब इस कंपनी के खिलाफ भी नोटिस जारी किया गया जो Pushpak Group के जो अटैच किए गए संपत्ति उसमें से जो ग्यारह फ्लैट को सील करने की बात हो रही है, जिसको सील किया गया, जिस पर नोटिस दी गई है, वो ग्यारह फ्लैट इसी साईं बाबा गृह निर्मिति प्राइवेट लिमिटेड के नाम से है। अब इस कंपनी का मालिक जो है वो रश्मि ठाकरे के भाई हैं, यानी कि ये पूरी तरह से उद्धव ठाकरे से के परिवार से जुड़ा हुआ है, क्योंकि ये रियल एस्टेट कंपनी चलाने वाले Shridhar Madhav Patankar ये रश्मि ठाकरे के भाई हैं, यानी उद्धव ठाकरे के साले हैं। अब ये मामला जब उनके घर तक पहुंचा तो राजनीतिक बवाल मचना शुरू हो गया। धीरे-धीरे इनको इसमें फंसाए जाने की बात होने लगी, जबकि ये मामला आईने की तरह साफ है कि Pushpak bullion ने साढ़े छह crore रुपया इस कंपनी को दिया और पाटनकर ने उससे एक प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट किया और ग्यारह फ्लैट खरीदे। और उसके अलावा अभी जांच होने पर और पता चलेगा कि ये जो साढ़े छह crore की रकम थी वो वास्तव में साढ़े छह crore थी या फिर चालीस crore थी, क्योंकि ये असेट के अनुसार अभी आकलन किया गया है कितने कितने में खरीदे गई थी। और इनके दूसरे जो कारोबार हैं, दूसरे फ्लैट हैं, दूसरे जो रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट है, वो अभी तक सामने नहीं आया है। और यही बौखलाहट उद्धव ठाकरे के परिवार की है, क्योंकि अब ये जांच का दायरा जो बढ़ रहा है तो रश्मि ठाकरे इसमें फंस सकते हैं, उद्धव ठाकरे भी फंस सकते हैं और Adiyta Thackeray की बौखलाहट भी इसी कारण है, क्योंकि उनके करीबी राहुल कनाल के ऊपर तो पहले से ही ED की नज़र है, उनके खिलाफ नोटिस जारी की है, कस्टडी में लिया गया है और उनके जो श्री साई ट्रस्ट है राहुल कनाल के, उस पर भी भ्रष्टाचार का आरोप लगा है। तो ये सारे मामले अभी जो दिखाई पड़ रहे हैं उसमें कहीं न कहीं सारे सबूत इन लोगों के खिलाफ इशारा करता है। चाहे अनिल देशमुख का मामला हो, जो वसूली कांड के साथ साथ सेल कंपनियों के थ्रू मनी लॉन्ड्रिंग का कारोबार कर रहे थे, उनके खिलाफ भी मामला चला और आखिरकार गृह मंत्री से उनको इस्तीफा देना पड़ा। या अनिल परब का मामला हो या नवाब मलिक का मामला हो, नवाब मलिक भी अभी जेल के अंदर ही हैं। उनके ऊपर जब मामला दर्ज हुआ और उन्हें कस्टडी में लिया गया तो उस समय भी राजनीतिक बदले की बात ही की जा रही थी। अब ये सारे पॉलिटिशियन और उनके इर्द गिर्द जो सत्ता में रहने वाले लोगों से मलाई खाने वाले लोग हैं, ये सारे करप्ट लोगों के जो कारनामे हैं उनको ढकने के लिए कब तक राजनीतिक बदले की भावना का जिक्र किया जाएगा और एक दूसरे के ऊपर आरोप लगाया जाएगा, क्योंकि कोर्ट में ऐसे तर्क नहीं चलते, सिर्फ जनता को बरगलाने के लिए ऐसे तर्क दिए जाते हैं जिससे ये साबित किया जा सके कि हम ईमानदार हैं, हमारे ऊपर भ्रष्टाचार का लेबल लगाया जा रहा है। तो ये स्थितियां महाराष्ट्र में चल रही है और इसे अब जल्दी ही खत्म किया जाएगा, क्योंकि मोदी सरकार की भ्रष्टाचार के खिलाफ जो पॉलिसी है उसमें राजनीतिक बदले की भावना के लिए कोई जगह नहीं है और न ही इन आरोपों का केंद्र सरकार के ऊपर कोई प्रभाव पड़ने वाला है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन भी दबाएं ताकि आप तक हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें। हमसे जुड़े रहने के लिए अपने सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में देते रहें। हमें आपके सुझाव का इंतजार रहेगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद।